हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे ऑपरेटर्स इन JavaScript. ठीक है, जो JavaScript के जो जो ऑपरेटर्स हैं उनके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़रूरी भी हैं। ठीक है, जो मेन मेन ऑपरेटर्स हैं उनके बारे में मैं बता दूंगा। ठीक है, जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में। ठीक है, देखो फर्स्ट इसमें आ रहा है अर्थमेटिक ऑपरेटर। ठीक है, अर्थमेटिक ऑपरेटर है, कंपैरिजन ऑपरेटर है, लॉजिकल ऑपरेटर है, रिलेशन ऑपरेटर है, असाइनमेंट ऑपरेटर एंड लास्ट में कंडीशनल ऑपरेटर। ठीक है, अब इसमें देखो रिलेशनल ऑपरेटर और कंपैरिजन ऑपरेटर दोनों एक ही होते हैं। ठीक है, इन्होंने अलग अलग दे रखा है, वैसे देना नहीं चाहिए था इनको, लेकिन दोनों का मतलब एक ही है। चलिए अब देखते हैं हमारे अर्थमेटिक ऑपरेटर कौन से होते हैं। ठीक है, देखिए जैसे नाम से ही पता चल रहा है अर्थमेटिक ऑपरेटर क्या होते हैं हमारे, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड। ठीक है, ये हमारे क्या होते हैं अर्थमेटिक ऑपरेटर, जिसके थ्रू हम मैथमेटिक के जो फंक्शन है वो परफॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, अब जैसे हमने सपोज को एक पेज बनाया है अपना एच का with the use of JavaScript code. ठीक है, अब उसमें सपोज करो कि मुझे कुछ मैथमेटिकल फार्मूला ऐड करना है, तो मैं क्या करूँगा, जो अर्थमेटिक ऑपरेटर है इनका यूज़ करते हुए मैं उस पर अपना जो भी फंक्शन है वो मैं अप्लाई कर सकता हूँ कि भाई किसी ने ए की वैल्यू अगर टेन लिखी है और बी की वैल्यू क्या लिखी है, ट्वेंटी लिखी है। उसी में क्या दिखा दूँगा मैं, इसका आउटपुट दिखा दूँगा कि जैसे कोई बटन पे क्लिक करें तो आउटपुट क्या आ जाए, थर्टी आ जाए। तो हमारे कैसे परफॉर्म होगा, अर्थमेटिक ऑपरेटर के थ्रू। ठीक है, एग्जाम में अगर आ जाए तो इस तरह मतलब बता के आना पड़ेगा एग्जाम्पल के तौर पे। ठीक है, ताकि मतलब टीचर को पता लग जाए कि स्टूडेंट को नॉलेज है अर्थमेटिक ऑपरेटर की। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसमें एक चीज़ और थी बेटा, इसमें इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर होते हैं। ठीक है, इंक्रीमेंट का मतलब क्या होता है कि मतलब जैसे ए प्लस प्लस लिखा है तो इसका मतलब क्या है, ए की वैल्यू अगर टेन है तो इसमें क्या होगा, एक मतलब एक वैल्यू इसमें ऐड हो जाएगी, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, इलेवन हो जाएगा। इसी तरह अगर माइनस होगा तो क्या होगा कि अगर ए की वैल्यू टेन है तो एक कम हो जाएगी। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। इसको बोलते हैं इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर। चलिए आगे बढ़ते हैं, कंपैरिजन ऑपरेटर देख लेते हैं। ठीक है, जैसे ही देखो नाम से पता लग रहा है कंपैरिजन, कंपैरिजन मतलब कंपेयर करना। ठीक है, कौन बड़ा है कौन छोटा है कौन इक्वल है, इस तरह से। ठीक है, इसमें देखो डबल डबल इक्वल टू का मतलब क्या है, इक्वल टू। ठीक है, ए और बी की वैल्यू क्या है, दोनों की इक्वल है। अब जैसे सपोज करो क्लास में दो बच्चे हैं, दोनों ही फर्स्ट आ गए, तो क्या होगा, दोनों क्या है, इक्वल है, दोनों ही बच्चे फर्स्ट आए हैं। इसी तरह नोट है। ठीक है, नोट का हमारा इस तरह सिंबल होता है। उसके बाद है हमारा ग्रेटर देन, फिर लेस देन। ठीक है, ग्रेटर देन मतलब कोई एक स्टूडेंट है जिसकी हाइट ज़्यादा है, दूसरा स्टूडेंट है उसकी हाइट क्या है, कम है। इसी तरह लेस देन का है, लेस देन में हम बता सकते हैं कि भाई कुछ भी एक वैल्यू है, वैल्यू फाइव है ए की और बी की वैल्यू क्या है, टेन है, तो क्या है जो ए की वैल्यू फाइव है वो हमारी क्या है, लेस है, कम है। इसी तरह ग्रेटर देन इक्वल टू और लेस देन इक्वल टू होता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है हमारा लॉजिकल ऑपरेटर, ठीक है। लॉजिकल में क्या होता है, एंड और और, ठीक है। ऊपर वाला जो सिंबल है वो किसका होता है, एंड का होता है, और नीचे वाला किसका है, और का है। एंड और और में देखो सिर्फ इतना ही फ़र्क होता है, एंड की जो कंडीशन होती है उसमें जो दोनों कंडीशन है ट्रू होनी चाहिए, तभी हमारा जो प्रोग्राम है वो रन करेगा, ठीक है। अब जैसे सपोज़ करो कि आ, कोई एक स्टूडेंट है, ठीक है, आ, उसके पास पेंसिल है, दूसरा स्टूडेंट है उसके पास पेंसिल है, ठीक है। दोनों कंडीशन क्या होगी, ट्रू होगी, तो हमारा क्या हो जाएगा, कोड रन कर जाएगा, ठीक है। अगर दोनों में से एक भी कंडीशन फॉल हो जाती फॉल्स हो जाती है तो वो हमारा कोड रन नहीं करेगा। इसी तरह और का है, और में क्या होता है, दोनों में से एक कंडीशन ट्रू होनी चाहिए तो भी हमारा कोड रन कर जाता है। जैसे सपोज करो कि कोई एक स्टूडेंट उसके पास पेंसिल है, दूसरे के पास क्या है, पेन है, ठीक है, तो हमारा कोड क्या है, रन कर जाएगा। बस ये फ़र्क होता है बेटा एंड में और और में। उसके बाद नोट है, ठीक है, नोट का इतना यूज़ होता नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद बिट वाइज ऑपरेटर है, ठीक है। बिट वाइज का भी इतना कोई यूज़ नहीं होता है, फिर भी हम देख लेते हैं इसमें क्या क्या होता है बिट वाइज ऑपरेटर में, एंड और, ठीक है, बिट वाइज एंड और बिट वाइज और। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। उसके बाद देखो असाइनमेंट ऑपरेटर है, ठीक है। असाइनमेंट ऑपरेटर कौन से हमारे, इक्वल टू, ठीक है, equal to plus equal to minus equal to multiply equal to, ऐसी तरह डिवाइड इक्वल टू है, ठीक है। अब सिंपल इक्वल टू का मतलब क्या है, C is equal to A plus B, ठीक है। जो भी इनका आउटपुट होगा वो शो कर देगा, किसमें चला जाएगा वो, सी में चला जाएगा। प्लस इक्वल टू का मतलब क्या है, C is equal to C plus A, ठीक है। सी में कोई वैल्यू होगी तो क्या हो जाएगा, ए में कोई वैल्यू होगी, दोनों को ऐड करके किसमें दिखा देगा वो, सी में दिखा देगा। इसी तरह माइनस का है। उसके बाद देखो मिसलेनियस ऑपरेटर्स में एक आता है कंडीशनल ऑपरेटर, ठीक है। कंडीशन में ऑपरेटर का क्या मतलब होता है कि पर्टिकुलर कंडीशन होगी तो अगर पहले वाली कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो एक्स की वैल्यू जो भी होगी वो शो कर देगा, अदरवाइज क्या होगा, वाई की वैल्यू शो हो जाएगी, ठीक है। इसका मैं अगर एग्जांपल बताऊं तो इसका क्या एग्जांपल होगा कि भाई कोई एक स्टूडेंट है, उसके पास पेंसिल है, ठीक है, पेंसिल है। अगर उसके पास कंडीशन ट्रू होगी कि भाई एक बच्चे के पास पेंसिल है तो क्या होगा, एक्स में कोई एक वैल्यू रखी है जिसका नाम हो गया स्केच पेन, तो वो रन कर जाएगा। अगर बच्चे के पास पेंसिल नहीं है तो वाई की जो भी वैल्यू होगी, जैसे कि कोई भी रबर हो गया तो वो रन कर जाएगी, ठीक है, रबर शो कर देगा। मतलब इस तरह से कोई भी कंडीशन हो सकती है, ठीक है, ज़रूरी नहीं यही हो, तो एग्जाम्पल के तौर पर मैंने बताया है। उसके बाद देखो बेटा टाइप ऑफ ऑपरेटर है, ठीक है। टाइप ऑफ ऑपरेटर में क्या होता है कि भाई हमने कुछ भी एक नाम लिखा है या फिर नंबर लिखा है तो टाइप ऑफ ऑपरेटर बता देगा कि आपका ये किस तरह का वैल्यू है, ठीक है। आज जैसे मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर नंबर है, ठीक है, वो नंबर नंबर शो कर देगा कि भाई किस तरह के नंबर है, नंबर है, ठीक है। मोबाइल नंबर क्या है, नंबर्स में आ जाएंगे। इस तरह आधार नंबर है, आधार नंबर किस टाइप का है, नंबर्स में आता है, तो नंबर दिखा देगा। किसी का नाम अमित है तो अमित में क्या होगा कि भाई किसी का बच्चे का नाम अमित है तो किस तरह का टाइप है ये? स्ट्रिंग टाइप का है तो स्ट्रिंग शो कर देगा। बुलियन में क्या होता है? ज़ीरो और वन होते हैं, ठीक है मतलब कहीं पे ज़ीरो वन लिखा है, इसका टाइप ऑफ़ हम चेक करेंगे तो क्या है, वो बुलियन शो कर देगा। बस बेटा इसमें यही है, टाइप ऑफ ऑपरेटर में यही होती है। पेपर में ना दो नंबर में पूछ सकते हैं टाइप ऑफ ऑपरेटर क्या होते हैं, ठीक है। इसी तरह पेपर में बता के आ जाना, इसका एग्जाम्पल के तौर पे लिख के आ जाना, ठीक है बेटा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू. और नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे डाटा टाइप्स।